अभी जो इसराइल और हमस का जो युद्ध है, इसराइल तबातोड़ हमले कर रहा है Gaza पट्टी पे। और ऐसा कहा जा रहा है कि Gaza पट्टी में जो हमस के आतंकवादी उग्रवादी हैं, क्योंकि ये लेबनान से हिजबुल्लाह के एक टॉप कमांडर ने यह बयान दिया था कि हिजबुल्लाह के पास तकरीबन तीन चार महीने का राशन पानी, स्टॉक, एमुनेशन, दवाइयाँ सब कुछ है, मतलब they are well stocked up, मतलब तैयारी उनकी पूरी है। अब उनके अगर अगर उनकी बात मान लेनी जाए तो बात ऐसी है कि अगर वो तो यानी कि एक बात तो तय है कि पूरी तैयारी के साथ लंबा प्रोग्राम बनाकर हमास यहाँ पर आई थी और लंबा सा काफ़ी टाइम से ये प्रोग्राम बन रहा था। ऐसा नहीं है कि वो अचानक से कुछ प्लान हुआ, ये इसका प्रोग्राम था। जैसे कि आपने देखा कि जब सात अक्टूबर को सुबह को जब हैंग जब वो किससे ग्लाइडर से आए थे और तरह तरह के जब कैसे छः सात हज़ार रॉकेट दागे गए थे, और तो जाहिर सी बात है इतना आसान काम नहीं है। और आप बताइए मोसाद जो उनकी इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं इसराइल की, उनको मालूम नहीं पड़ा कि ऐसा उनके ऊपर हमला तैयार हो रहा है, बन रहा है प्रोग्राम। अब सवाल उठता है कि इसराइल ने कहा था कि वो हमास का बिल्कुल खात्मा करेंगे, बिल्कुल उनको मिट्टी पलेट कर देंगे, they'll convert them into rubble, ऐसा कहा था इसराइल ने। उनके जो बेंजामिन नेतन्याहू हैं, उनके जो प्रधानमंत्री हैं इसराइल की, उन्होंने ये बात बयान दिया था क्योंकि हमास लंबा प्रोग्राम बनाकर आया था। और आप देखिए Gaza पट्टी में गुफाएं हैं बहुत सारी, अंडरग्राउंड टनल्स, एक तरीके से बोले तो भूल भुलैया काफ़ी। अब ग्राउंड ऑपरेशन इसराइल ने तो हज़ारों ट्रूप्स ऑन ग्राउंड उतार दिए है Gaza में, ठीक है ना। और ये भी कहा है कि Gaza पट्टी का जैसे कि नॉर्थ साउथ Gaza है, उस तरीके से साउथ Gaza में लोग आ जाएं, जो यहाँ पर आएंगे उनको एड मिलेगा, यानी कि खाने पीने का सामान, दवाइयाँ, एड बेसिकली ह्यूमन तो, तो काफ़ी ह्यूमन तौर पे काफ़ी ट्रक्स भी निकाल दिए उस तरफ को। देखिए यहाँ तक मैं इसको मानता हूँ, इस इस तरीके से देख रहा हूँ कि इसराइल चाहती थी कि नॉर्थ Gaza पट्टी खाली हो जाए, हुँ? तो उन्होंने पहले भी 24 घंटे का अल्टीमेटम दिया था कि 24 घंटे में Gaza पट्टी खाली करो। अब कॉमन सेंस की बात है कि 24 घंटे में कौन फैमिली को लेकर जा सकता है, खाली कर सकता है रातों रात 24 घंटे। आम तौर पे अभी जैसे कि वक्त में, शांति वक्त में भी 24 घंटे बहुत ही मुश्किल है। युद्ध में आप सोचिए 24 घंटे में बहुत मुश्किल होगा।
अब इसराइल ये चाह रही थी कि वो नॉर्थ Gaza खाली करके साउथ Gaza में आ जाए। तो ज़ाहिर सी बात है कि भाई जो यहाँ पे आएँगे उनको ह्यूमैनिटेरियन एड दिया जाएगा। अभी आप सोचिए अगर दिनों तक खाना नहीं खाया हो, पानी नहीं पिया हो ठीक से, तकलीफ़ें हों, मेडिकल प्रॉब्लम्स हों। बीच में आपको याद है अभी कुछ दिन पहले अस्पताल पे हमला हुआ था, जहाँ पे तकरीबन 500 लोगों की बदकिस्मती से मैं बोलूँगा मौत हो गई थी, मासूम लोगों की, मासूम बच्चे, महिलाएँ, बुजुर्ग, इनोसेंट सिविलियंस थे। अब ये बात चली थी वो किसने किया, किसने उस पर विस्फोट किया अस्पताल पे। इसराइल का कहना था कि ये हमास का ही एक रॉकेट पीछे अस्पताल के कब्रिस्तान था, वहाँ से एक्सीडेंटली फायर हुआ है, यहाँ पे गिरा है। उन्होंने एक ऑडियो क्लिप भी जारी किया कि हमास के लोग उसमें बात कर रहे हैं, बोल रहे हैं कि गलती से उनसे ही छूटा है वो। अब वो मालूम नहीं कि वो ऑडियो कितना सही था कितना गलत था, वो बात में अलग बात रही। लेकिन बात ये है कि कितना लंबा चलेगा, मैं तो इसको देख रहा हूँ कि ये लंबा खेल है। बहुत लोग कह रहे थे कि भाई नहीं ये खत्म हो जाएगा जल्दी जल्दी, ऐसे ही तो लोगों ने कहा था रूस और यूक्रेन की जंग के टाइम पे, जब फरवरी पिछले साल जब रूस ने हमला किया था यूक्रेन पे, तो लोगों को लगा कि भाई यूक्रेन तो छोटा सा मुल्क है, ये बस ख़त्म हो जाएगा जल्दी। और जो रूसी सैनिक थे उनके पास उनके पिट्ठू झोला होता है बैग, उनके बैगेज में रूसी सेरेमोनियल ड्रेस पाई गई। सेरेमोनियल ड्रेस आप जंग में नहीं पहनते हैं, सेरेमोनियल ड्रेस तब पहनते हैं आप सेलिब्रेशन के टाइम पे, या कोई सेरेमनी होती है या झंडा सलामी होती है, झंडा लगाते हैं आप, तब पहन। तो यानी कि उनने अज्यूम किया होगा कि हम चार पाँच कुछ चंद दिनों में खेल ख़त्म कर देंगे, यहाँ पे रूस का झंडा लग जाएगा, हम सेरेमोनियल ड्रेस में होंगे और हम इस तरीके से, ऐसा मेरा मानना है। अब बात करते हैं कि इसराइल और हमास का युद्ध। मैं ये नहीं कह रहा इसराइल और पैलेस्टीन का भी, इसराइल और हमास, क्योंकि हमास एक डेजिग्नेटेड टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है जो कि यूएन ने भी इनको टेररिस्ट घोषित कर रखा है, यूएस ने कर रखा है, इसराइल ने कर रखा है। तो और जिस तरीके से सात तारीख को घटना घटी वो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आतंकवादी, उग्रवादी, दहशतगर्दी वाली हम घटना थी वो। भाई मासूम इनोसेंट सिविलियंस पे कोई हाथ नहीं उठाता, कोई उन पे आँच नहीं आने देता, और कहीं की भी कोई भी प्रोफेशनल आर्मी ऐसा काम नहीं करती। लेकिन मेरा ऐसा भी मानना है कि ये देखिए सात तारीख को हमास ने जो किया वो गलत किया, वो टेररिस्ट एक्टिविटी थी। लेकिन हमास के जो टॉप जनरल्स हैं, जो डायरेक्टर्स हैं, जो लीडर्स हैं, जो उनके डिसीजन मेकर्स हैं, वो तो बाहर बैठे हुए हैं, बाहर मुल्कों में बैठे हुए हैं। और पैलेस्टीन में, बल्कि मैं तो कहूँगा कि Gaza पट्टी में, हुँ?
ये केवल फुट सोल्जर्स हैं, पैदे जो होते हैं ना, पैदे, वो हैं। आपको अगर खात्मा करना है तो आपको आइडियोलॉजी का खात्मा करे, करना पड़ेगा, टॉप लीडरशिप वहाँ से। देखिए, एक उसामा बिन लादेन को मार के अलकायदा जो कि फॉर्मेशन थी, अमेरिका ने ही अलकायदा को खड़ा किया था वैसे। अब आप देखिए 11 सितंबर 2001 को अलकायदा ने ही हमला किया अमेरिका पे, वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पे, पेंटागन पे, उन पे बहुत ही डेडली हमला किया था। वैसे ही हमस जो है ये क्रिएशन था इसराइल का बेसिकली। इसराइल ने ये तैयार किया था हमस सोवियत से लड़ने के लिए बेसिकली पहले, और हमस ही ने ही ये हमला किया इसराइल पे। और ये आप देखिए, आप देख लीजिए अमेरिका का ऑपरेशन जो अफगानिस्तान पे लॉन्च किया था, वॉर अगेंस्ट टेरर है, तो आप देखिए अन्य देशों में, अन्य मुल्कों में कितने सालों चला। अब जाके यूएस ने बोला कुछ महीनों पहले, पिछले साल, कि भाई हम निकलते हैं यहाँ से, और उसके जाते ही जाते ही तालिबान ने अफगानिस्तान पे कब्जा कर लिया, प्रेसिडेंशियल पैलेस पे तालिबान की सरकार आ गई। तो ये बहुत लंबा चला था ये ऑपरेशन, और बहुत लोग सोचेंगे कि इसराइल छोटा सा मुल्क है, लेकिन जो ताकत, देखिए यहूदी जो हैं जूस, सब जानते हैं हिटलर ने नाजी जर्मनी में क्या किया था। यहूदियों को गैस चेंबर में, कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स में तड़पा तड़पा के मारा था बदकिस्मती से। और यही यहूदी बाद में फिर आ, आ, आज की तारीख में देखिए, they rose from the ashes, खाक में लिथड़े हुए, खून से नहलाए हुए, पीप बहती हुई गलते हुए नसरों से, ठीक है ना। तो आप देखिए यही यहूदी बाद में इतनी तरक्की कर रहे हैं उन्होंने, और टेक्नोलॉजी में बड़े माहिर हुए। हाँ, वो तो अलग बात है कि सात तारीख को, सात अक्टूबर को लोगों का एक वो भ्रम जो था बना हुआ था वो टूट गया कि भाई इसराइली मिलिट्री बड़ी ताकतवर है और टेक्नोलॉजी में आयरन डोम इनको इंटरसेप्ट नहीं कर पाए, इनके रॉकेट्स को, हैंड ग्लाइडर्स को। और इसराइल की के बॉर्डर्स कैसे वो पार हो गए, कैसे उनकी इंटेलिजेंस एजेंसी को खबर नहीं हुई, मोसाद को, कई सारे प्रश्न सामने आए, कई सारे सवाल सामने आए थे। खैर, अब मेरा ऐसा मानना है कि ये लंबा चलने वाला है। वहाँ की गुफाओं को, सुरंगें जो खुदी हुई हैं Gaza पट्टी में, इनको डिस्ट्रॉय करना ना मुश्किल नहीं है, नामुमकिन नहीं है, मुश्किल है थोड़ा, ठीक है, मैं मानता हूँ थोड़ा वक्त लगेगा। और ये ऑपरेशन मुझे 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 ऐसा लगता है कि लंबा चलने वाला है, मगर मैं उम्मीद करता हूँ कि जल्दी शांति आए। कैसे भी एक सीज़ फायर होना चाहिए वहाँ पे, सीज़ फायर होना चाहिए, और यहाँ पे किसी भी मुल्क को आग में घी डालने का काम नहीं करना चाहिए, जैसे अमेरिका ने किया था ना रूस और यूक्रेन की जंग में, बस वैसे ही प्रेसिडेंट जो बाइडेन को जाना था जॉर्डन, अमान, वहाँ पे मिस्र के, वहाँ पे लीडर्स थे, ग्लोबल लीडर्स थे और अरबी लीडर्स थे, उनसे बात करनी थी, लेकिन वो गए थे टेल अवीव, इसराइल के कैपिटल में। और उसी दिन जब ये हमला हुआ था अस्पताल, जिसकी मैं बता रहा था आपको बात। अब आप देखिए, उन्होंने तो इसराइल को क्लीन चिट दे दी थी कि ये हमला इसराइल ने नहीं किया है, ये किसी जिहाद, इस्लामिस्ट जिहादी का रॉकेट आके गिरा था अस्पताल में, ऐसा जो बाइडन का कहना था। अब आप देखिए, कहीं पे भी हमको इंसानियत का साथ देना चाहिए बेसिकली। ये ऐसे कुछ नहीं हुआ कहने से कि भाई मैं मणिपुर, ये मणिपुर के, क्योंकि मणिपुर के बहुत से ओरिजिन के रूट्स के वहाँ पे इसराइल में भी हैं, बेनमाशे ट्राइब है और ये यहूदी बन चुके हैं वहाँ पे, और ये नाइन्टीज़ में इन्होंने वो भी में वहाँ पे गए थे इसराइल, ये लड़ रहे हैं वहाँ पे इसराइल की मिलिट्री में और बहुत बहादुरी से लड़ रहे हैं क्योंकि मार्शल रेस है और बहुत ही ख़तरनाक वॉरियर है। हम्म? तो एक व्हाट्सएप डीपी या ट्विटर डीपी लगाने से कुछ नहीं होता, आपको इनके लिए कुछ करना पड़ेगा और शांति लानी पड़ेगी हर हालत में, किसी भी हालत में, कैसे भी, क्योंकि इंसानियत का खात्मा हो रहा है दोस्तों। ऐसा इंसानियत का खात्मा नहीं होना चाहिए, चाहे फ़लस्तीनी हो चाहे इजरायली हो, हैं, हैं तो इंसान, हैं तो वो पहले इंसान। तो इंसान का ऐसा खात्मा, बच्चों का, छोटे बच्चों का, महिलाओं का, उनकी क्या गलती है, नहीं होना चाहिए। यही जो हमास ने किया सात तारीख को, मासूमों पे उन्होंने अत्याचार किए, लेकिन क्या बड़बत्ता का जवाब बड़बत्ता हो सकता है? Two wrongs don't make a right. अगर उन्होंने मासूम सिविलियंस पे पे वार किया, क्या मासूम सिविलियंस पे दोबारा वार करना, रिटेलिएट करना बनता है क्या? मुझे नहीं लगता। मुझे लगता है शांति आनी चाहिए और जब तक शांति नहीं आएगी, बाहर के मुल्कों को भी इसमें शांति का, हिंदुस्तान की देखिए फॉरेन पॉलिसी बड़ी अच्छी है, अव्वल दर्जे की है। हिंदुस्तान ने तो बल्कि यूएन जनरल काउंसिल में भी it abstain from voting, vote नहीं डाला, क्योंकि हम आतंकवाद के ख़िलाफ़ रहते हैं। किसी भी, कैसी भी आतंकवादी घटना हो, हम ह्यूमैनिटी को फेवर करते हैं, इंसानियत को फेवर करते हैं, और ऐसा हिंदुस्तान ने पहले करके दिखाया है। चाहे गल्फ वॉर हो, चाहे ऑपरेशन गंगा हो, रूस और यूक्रेन का युद्ध हो, हुँ? चाहे अफ़गानिस्तान में जब तालिबान क्राइसिस हुआ था तब, चाहे तुर्की में जब अर्थक्वेक आया था, तुर्की सीरिया, हमने मदद की थी, हमने एड भेजा था। अभी हाल ही में हिंदुस्तान ने भी एक जहाज़ भेजा था फ़लस्तीन, मतलब एड के साथ, दवाइयाँ, राशन पानी, जो भी बेसिक नेसेसिटीज़ हैं उनके साथ। तो हिंदुस्तान हमेशा इंसानियत के साथ खड़ा रहता है। तो वैसे तो लंबा खींचने वाला है, लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ कि जल्दी शांति आए। शुक्रिया बहुत बहुत। जय हिंद।